वेलकम प्यारे बच्चों आज हम देखने वाले हैं हमारी वर्क्षीट नंबर 42 क्लास 10th की आज को जो टॉपिक है mathematics में 9th of October की वर्क्षीट है हम एक निया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जो कि है यहां पर आपको एक interesting fact इसकी end of the video में आपको पता चलेगा कि कैसे height and distance यह trigonometry और tangent to a circle सेम है बट अभी हम चलते हैं इस वर्क्षीट में क्या दे रखा है यहां पर इन्होंने बोला है let us recall recall इसले क्योंकि आपने छोटी classes में इसके बारे में थोड़ा बहुत पड़ रखा होगा circle के parts के बारे में तो इंदर फिगर यह जो फिगर यहां पर दे रखी है right hand side में वह पूछ रहे हैं कि यहां पर जो cd एक line है उसे हम क्या कहते हैं तो अगर आपको याद होगा cd को हम क्या कहते हैं और अगर आपको यादो लॉंगे स्कॉर्ड क्या होती है लॉंगे स्कॉर्ड होती है डायमेटर अपर दे रखा है देखो दोनों में समझने ही कोशिश करते हैं फरक क्या है यह भी जो line है वो circle के दो point को meet कर रही है यह वाली जो line है यह भी circle के दो point को meet कर रही है तो दोनों की दोनों chord तो हुई लेकिन यह वाली cd यह जो उपर वाला जो छोटा वाला circle है वो वो क्या है center से पास नहीं कर रहा तो इसको हम कहते हैं chord वेराइस यह वाला जो नाम है आप इनना नाम नहीं दे रहा था सबस्क्रों करो एबी दे रहे हम इसको एबी जो है लाइन वो क्या कर रही है वो उस chord को है लेकिन यह center से पास कर रही है तो इससे कहते हैं सबसे लंबी chord होती है अगर आप इसको खुद measure करके दिखेंगे इसी circle के अंदर बड़े वाले circle के अंदर बहुत सारी chords बनाएंगे तो आपको realize होगा जो center से जा रही है वो सबसे लंबी होगी आगे बढ़ते हैं मिसके अंदर तेकिन कोशन बोला है तर रेडियो सेंटर एंड कोड लाए इंसाइड दे सरकल अंदर होता है देखो तीन चीज़े होती है एक अंदर होना सरकल के अंदर एक बाहर होना है एक on the circle मतलब सरकल के ऊपर होना तो यहां पर दो ऑप्शन दे रखेते तो आंसर होगी है इसका inside the circle the diameter of is the longest अभी अभी हमने बात करी लिए longest क्या होती है diameter diameter होती है longest chord हम यहाँ भी chord लिख देगे आगे हमारा next topic यहां पर आता है पढ़ लेते हैं इसके बारे में in the figure 1 यह वाला जो figure है एक second यह हर जागा in the figure 1 यह वाला जो figure है the line segment lies inside the circle touches it at two point it is called the diameter of the circle in figure 3 यह वाली जो figure नीचे दे रखी है in figure 3 the line segment touches the circle at one point अब जब कोई line जो है एक point पर touch करती है यह दिखने एक point पर touch कर रही है तो उसे कहते हैं tangent तो मैं इसको याद के से रखता हूं T for tangent T for touch ठीक है T for tangent T for touch touch at any point तो यह जो point P होता है उसे हम कहते है point of contact language language समझने की important होती है okay तो यह क्यों कि line chord क्या होती है line segment थोड़ा सा words को ध्यान दे line segment क्या होती है line segment वह line होती है जोसको हम measure कर सकते हैं जो रुक जाती है end point होते है whereas line क्या होते इसके end point नहीं होते आगे बढ़ती रती है यह आगे पढ़ते हैं इसके बारे में क्या दे रखा है figure number four यह जो उपर दे रखे figure number four उन्हें क्या बोला है इस देखो अगर आप ध्यान से देख रहे हैं यह डी इए वह क्या लग रहा है line segment लग रहा नहीं लग रहा लेकिन अगर आप ध्यान से देखें और जो है वह सरकल पर रुक गई लेकिन यह जो है वह आगे बढ़ रही है उन दोनों में फरक बस इतना ही है कि यह भी दो points से जाती है pass is from two point बट इससे कहते हैं सीकेंट इससे कहते हैं सीकेंट और CD को कैते हैं इसको कहते हैं तो बहुत सारा इसके बारे में कोशन आ जाते हैं छोटी क्लासस में तो आते ही थे बड़ी क्लासे में भी आपको सोड़ा सा समझने की ज़रत है सीकेंट इस लाइन विच पासिस तू पॉइंट एक लाइन है जो दो पॉइंट से जाती है आगे बढ़ते हैं अब लाइन सेग्मेंट है जो कहीं से नहीं पास कर रही इसका कोई नाम नहीं है सच यह बस आपको समझाने के लिए है तो तीन कंडिशन हो गई सवाइज़ इसक्रवी और कोई धान से खौना यह सारी क्या है क्यों वेरी और यह सथारी जाती इसका जयाएं और इसकेिलन काओं इसके कॉर्ड तूपॉइंट इंटर्सेक्ट एक टूपॉइंट क्योंकि बाहर जा रही है और टच इस एट वन पॉइंट कि एक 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 इंट्रस्टिंग साथ बताता हूं किया है वह मैंने अपनी अलग से वीडियो से अभी और ख़य चाय है त्रिज्ट एंजेंट इसन बट एक यारा आया आपधेगेश्ट कॉनि थीटा पर इसन कशीन थीan को थे क्लिक्स ने पता है और अगर नहीं पता थी तो वह भी बता है साकि हमने कुछ इंटर्सिंग इस आपको बताई है या नहीं बताई है ओके दपॉइंट कॉमंट देंजें टेंजन तो इसको इसको अब ऊपर विफ ने पड़ा था उसे केते हैं पॉइंट ओफ वॉन पॉइंट आफ कॉन्टेक्ट यह इसका अंसरो गया नेट्स कोशन है how many tangents can you draw देखो टेंजेंज से जाती है जो एक पॉइंट से जाती है कि आप मुझे बताओ कितने पॉइंट होते हैं एक सरकल के उपर गेस करो ये इन्फिनिटी तो हम लिख सकते हैं cannot count या हम लिख सकते हैं unlimited या हम लिख सकते हैं infinite कुछ भी आंसर इसका हो सकता हैं क्योंकि infinite points और infinite lines वहां से जा सकती है नेक्स हमारा question आता है define differentiate between secant and tangent तो आप यह बना दे यह दो लिख दे और इसका सब्सक्राइब और यह समय चाइब है सैंपर और देरहता है धिर सकते हैं कि आपको पड़लेते हैं तो पैलल तो हो सकती है तो आंसर हो गया true दूसरा अगली वरक्षिट में देखेंगे इसके रहेट इसके रहेट कुस्ट और रिक्वेस्ट करना था कि आप बताएं कि अगर आप चाहते हैं कि मैं क्योंकि जितना आप हमें रिस्पॉंस देंगे उतना ही जादा हम भी इसके पर हार्ड वर्क कर सकते हैं क्योंकि आपको पता है कि टाइम तो लगता है वीडियो को रिकॉर्ड करने में अगर आप चाहते हैं कि मैं हाइट और बिस्टेंस के जो भी कोशन से एक एक करके उनका स पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं करा हो यह चैनल को प्लीज करें और आगे अपने दोस्तों को ज़रूर यह पॉवर्ड करें यह वीडियो ताकि उनको भी कुछ हिससे हिल्प हो सके थैंक यू वाचिन स्यूने नेक्स वीडि झाल आग्ड करें ऑपक्तर स्यूने दोस्तों को 95 सब्सक्राइब अगरो।